पेट नॉम्बर 6, सुल्टनेट इन नॉर्थ, सुल्टनेट मतलब वो प्लेसे जहां पे सुल्तान का राज होता है इन सानो में क्या हुआ था? की अफगानिस्तान से जो किंग थे मोहमद गुरी वो इंडिया आये थे ही अपॉइंटेड कुतुब बुद्दिन आइबख को उन्होंने जो भी टेरिटरीस कॉंकर की थी इंडिया में वो सबको सम्भालने के लिए कुतुब बुद्दिन आइबख को उन्होंने रिस्पोंसिबिलिटी दी थी लेटर आफर अफर दात अफ मोहमद गुरी इन हाफ सबस्क्राइब बुद्दिन आइबख को उन्होंने जो रिस्पोंसिबिलिटी ती उसको सम्भालते थे पत मुहमद गुरी के डेथ के बाद क्या हुआ कि एबग जो थे वो इंडिपेंटली इंडिन टेरिटरी इस पर राज करने लगे तो एबग वो वो इनिशली असलेव बिकेम दे रूलर अफ देली ही डाइट इन 1210 सीए इब्राहिम लोदी वो थे लास्ट सुल्तान इब्राहिम लोदी जो थे वो लास्ट सुल्तान थे जिन्होंने इंडिया पर राज किया था बट क्यूंकि उनका टेंपरमेंट पिकुलिर टेंपरमेंट वतलब कि वो जल्दी से सबके साथ घुलते मिलते नहीं थे या उनको बहुत जल्दी गुस्सा आता था या सबसे मिलजूल के नहीं रह पाते थे वो तो उनके इस बिहेवियर की वज़े से उन्होंने बहुत सारे दुश्मन बना लिये थे तो दौलत खान लूधी गवर्नर अफ पंजाब इन्वाइट बाबूर रूलर अफ काबूल तो फाइँछ अगेंस इबरहाम लूधी तो दौलत खान लूधी ने क्या किया था जो गवर्नर्थे पंजाब के उस वक्ट उनोंने बाबर किंग जो थे उनको बुलाया था बाबन ने किया कि उन्होंने इब्राहिम लोदी को वर में हरा दिया और सुल्तान का रूल इंडिया से खतम हो गया तो नेक्स इस किंग्नम आफ विजय नगर दूरिंग रेन अफ सुल्तान मोहबद बिन तुगलिक अफ इंडिया देर वा मेनी रिवर्ड्स इंडिया अगेंस दे सेंट्रल पावर अफ देली तो क्या हुआ कि यह जो मोहबद बिन तालुक थे देली में उनके रूल के टाइम ऐसा हुआ कि साउट में लोगों में काफी प्रोब्लम हुआ था यह देली से जो पूरा राच चल रहा था देश पे उसके वज़े से तो यह रिवोल्ट जब चुरू हुए तो उस वक्त क्या हुआ कि दो नए किंग्णम आए विजए नगर और भामनी यह ऐसे किंग्णम थे जो बाद ने बहुत बुरी तरह बरबाद भी किये गए इसलिए उनको हुआ फॉर्मिडबल बोलते हैं पॉर्द शर्दार्स तो दो सर्दार्स थे तो डेली सल्तनित की सर्विस में थे बाद साथ इनका नाम था हरिहर और बुक्का तो क्या हुआ कि ये जो सरदार्स थे इन्होंने जो साथ में सिचुएशन चल रही थे कि लोग बहुत परेशान हो रहे थे वो चीज का उन्होंने फाइदा उठाने की कोशिश की हांक अब भी जो करणाटका में पलेस है हम पी वो उस वक्त वहां का कैपिटल था उनके किंग्नम का हरीहर वस येजो दो सरदार्स थे इनमें से हरिहर जो सरदार्स थे विजएव Bj नगर के हरीहर was succeeded by his brother बुक्का फिर हरीहर के बाद बुक्का जो थे वो king बन गए बुक्का बुक्का ब्राट दे रीजिन अप टो रामेश्वर अंडर इस कंट्रोल तो बुक्का नहीं क्या किया कि उन्होंने अपने रीजिन एक्स्पैंड किया रामेश्वर तक तो रामेश्वर तक का सारा रीजिन उनके अंडर था कृष्णदेव राया कृष्णदेव राया असेंड़ दे थ्रोन ओफ विजय नगर इन 1509 तो अभी जो दो सर्दार्स थे हरीहर और बुक्का इनके बाद कृष्णदेव राया ने विजय नगर को संभाला तो उन्हों ने कौन कौन से रीजिन को कौन कर किया विजय वाडा और राज महेंदरी महेंदे चाह के अंधर जो यह लोग थे उनके उनको उन्होंने लेफेट कर दिया During Krishnadev Raya's reign, the kingdom of Vijayanagar extended from Kattak in the east up to Goa in the west and from the Raichun Doab in the north up to the Indian Ocean in the south. He died in 1530 CE. So Krishnadev Raya ने अपने kingdom को बहुत expand किया था India में. पर फिर उनकी डेथ हो गई 1530 CE में. Krishnadev Raya was a scholar. He wrote a Mukta Malayada, a Telugu Compendium on Polity. So Krishnadev Raya जो थे पो एक scholar थे. The Hazar Ram temple and the Vithal temple were built in Vijayanagar during this reign. तो उनके ही राज के टाइम पर ऐसा हुआ था कि ये कुछ नए टेमपल भी बनाए गए थे. The decline of Vijayanagar kingdom began after the death of Krishnadev Raya in 1565. तो Krishnadev Raya के death के बाद ऐसा हुआ कि Vijayanagar kingdom की हालत खराब होने लगी. At Talikot in the present state of Karnataka, there was a battle between Adil Shahi, Nizam Shahi, Kutub Shahi, Barihat Shahi on one side and Vijayanagar on the other side. तो क्या हुआ कि ये चार लोगों ने मिलके विजयनगर पर अटाक किया. Vijayanagar was defeated. Thereafter, the dominance of Vijayanagar came to an end. तो ये वाले वाले वाल में क्या हुआ कि क्या हुआ कि चार लोगों ने मिलके अटाक किया था, तो Vijayanagar हार गया. उसके बाद से Vijayanagar का dominance खतम हो गया. अब हम देखेंगे, the Bahamani Kingdom. वाइल, मुहमद बिन तकलुक was still reigning, उनका फिर भी राज चल रहा था. Some of his सर्दारs in the Deccan rose in rebellion against him. तो क्या हुआ था कि उनके राज में उनके अंडर जो सर्दार्स थें, वो उनके अगेंस्ट खड़े हो गये. The leader of these सर्दारs, Hassan Gangu, defeated the army of the Sultan in Delhi. तो ये जो सर्दार्स थे, इनका लीडर था, उनके लीडर थे, Hassan Gangu, जिन्होंने सुल्तान के आमी को defeat किया Delhi में. Now we'll go to page number 7. A new kingdom known as Bahamani Kingdom came to existence in 1347 CE. तो ये वाले चीज के बाद किया हुआ, जब सर्दार ने सुल्तान को defeat किया, उसके बाद एक नया kingdom आया, Bahamani Kingdom, 1347 में. Hassan Gangu became the first Sultan of Bahamani Kingdom. तो ये, Hassan Gangu जो थे, ये सबसे पहले सुल्तान बने, Bahamani Kingdom के. He made the city Gulburga in Karnataka as his capital. तो कarnataka में जो city है, Gulburga, उसको उन्होंने अपना capital बनाया था. हुआ हाओगं एका का कि अष्ग, इसके इसाएपँ हुआ है। साट्सक्राद क – चाल कि वहाग हाँ. साट्सक्राद जो उन्होंने the Landnings के पनाया थाद, भūके म century खव dobrá अ.